तो हेलो दोस्तों, आज फिर से मैं आप लोग का स्वागत करता हूं दोस्तों यहाँ पे आप लोग का लेक्चर नंबर टू में, जहां पे हम लोग पार्शियल वैल्यूज को देख रहे थे। दोस्तों पिछले वीडियो में हम लोग ने क्वेश्चन नंबर फोर तक के क्वेश्चन कंप्लीट करे थे और क्वेश्चन नंबर फाइव भी एग्जैक्टली सेम तरीके से होने वाला, तो वो क्वेश्चन मैंने आप लोग के लिए छोड़ा है, तो आप लोग उसे जरूर ट्राई करना। हम लोग बात करेंगे आज क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर क्वेश्चन नंबर टेन तक के क्वेश्चन को। तो बड़ा बड़े ही अच्छे तरीके से गौर करना और ध्यान देना, क्योंकि ये क्वेश्चन थोड़े से स्पेशल टाइप के और बड़े फॉर्मूले पर बेस्ड होने वाला है। बहुत सिंपल होता है इसे सॉल्व करना, लेकिन आप लोग थोड़ा थोड़ा डर जाते हैं, डरना बिल्कुल भी नहीं, मैं आपके साथ हूँ, सॉल्व करवा कर ले लूंगा। तो दोस्तों आज हम लोग समझने वाले बचे हुए क्वेश्चन, तो इन क्वेश्चन को अगर आप लोग को सीखना है तो बने रहना वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों स्टार्ट करने से पहले आप लोग को ये बता देना चाहता हूँ कि मैं आप लोग का स्वागत करना चाहता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल JR college पर। स्टार्ट करता हूँ आज का वीडियो, तो लेकिन आप लोग एक चीज और कर लेना दोस्तों, बहुत सारे डाउट आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ नहीं पाते, तो आप लोग आपके डाउट मेरे साथ नाइनटी सेवन अंडर कोच मंसूरी पे शेयर कर देना, मैं वहां पे आपके डाउट सॉल्व करवा कर ले लूंगा, क्लियर करवा कर ले लूंगा एक्चुअली। अब आज बात करेंगे lecture number two, exercise number one point one, question number six से लेकर क्वेश्चन नंबर टेन तक के क्वेश्चन। क्वार्टाइल का ही टॉपिक चल रहा है, चलो बात करते हैं फटाफट से क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स ये रहा आपके सामने। तो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, करना क्या कुछ नहीं है, देखो ठीक से रीड करना। The following data is the frequency distribution of 200 male adults in a factory. अब आप लोग को डेटा दिख रहा होगा, 140 से 150 के बीच में आ रहे 4, 150 से 155 के बीच में आ रहे 6, 155 से 160 के बीच में 25 एंड सो ऑन। क्या यहां तक आप लोग को समझ में आ गया? इधर तो कोई डाउट है नहीं? चलो इसे सॉल्व कैसे करना है, तो आप लोग को सेंट्रल हाइट निकालनी है। पहली बात, सेंट्रल हाइट मतलब बीच वाली वैल्यू, और बीच वाली वैल्यू होती है Q2, और Q2 का मतलब ही होता है मीडियन। तो इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है मीडियन। तो देखो अगर मीडियन नहीं समझ में आया तो एक बार एक काम करो, सेंट्रल हाइट का मतलब Q2 भी आप लोग लिख सकते हैं, Q2 भी बोल सकते हैं, मीडियन भी बोल सकते हैं, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो पहला काम ये होगा इस डेटा का सीएफ निकालना। तो इस डेटा को अगर मैं क्या करूं, मैं थोड़ा सा स्मार्टनेस के साथ बिहेव करूं, तो मैं क्या करूंगा, इस डेटा का कॉपी बनाऊंगा और इसी को मैं यहां पर करके अब बाकी सारी चीजों को मैं कट कर दूंगा, बस एक एक्स्ट्रा कॉलम में ऐड कर दूंगा। देखना अभी ध्यान देना मैं क्या करता हूँ। यहाँ पर मैंने इसको कट कर दिया और इसे मैंने निकाल दिया। अब मैं क्या करूंगा, इसको यहाँ पर वापस से लिखूंगा और यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा कॉलम यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं कर देता हूँ। यहाँ पर ध्यान देना, यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा कॉलम ऐड कर देता हूँ यहाँ पर इस तरीके से। अब वो मुझे क्या देगा, वो मुझे देगा मेरा सीएफ। फटाफट से इसे मैं यहाँ पर ज्वाइन करता हूँ, ध्यान देना अभी फटाफट से मैं चीज़ों को क्लियर कर लेता हूँ। यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः और यहाँ पर सीएफ। यहाँ पर मैं एक और कॉलम ऐड कर लेता हूँ ताकि यहाँ पर मैं मेरा टोटल भी लिख सकूँ, मतलब एक और रो मैंने ऐड कर लिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिखूंगा टोटल, टोटल। चलो अब सीएफ निकालता हूँ, मतलब यहाँ पे क्या है, लेस देन क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी आ जाएगा। चलो वैल्यूज को फटाफट से इसके अंदर भरते हैं और आंसर को देखते हैं क्या होने वाला है। तो सबसे पहले वैल्यू जो फोर तो फोर वैसे के वैसे ही रहती है, जैसे मीडियन में करते हैं वैसे ही करना है। फोर प्लस सिक्स कितना हो जाएगा ten, ten plus twenty five thirty five, thirty five plus fifty seven, अरे बाप रे इधर अटक जाएंगे, कोई बात नहीं, सात को अलग कर दो, पाँच को अलग कर दो, ये कितना हो जाएगा अस्सी, अस्सी और बारह नाइन्टी टू, नाइन्टी टू यहाँ पर दे देंगे, नाइन्टी टू हो गया। यहाँ पर ऐड करेंगे तो नाइन्टी टू सिक्सटी फोर कितना हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स को छः अलग किया, छः पंद्रह डेढ़ सौ, वन, वन फिफ्टी सिक्स हो जाएगा यहाँ पर। और इसके बाद थर्टी देंगे तो वन एटी सिक्स हो जाएगा, एट देंगे तो कितना हो जाएगा यहाँ पर फोर, यहाँ पर फोर, वन नाइन्टी फोर हो जाएगा, और सिक्स देंगे तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड। तो यहाँ पर टू हंड्रेड मिल गया और क्वेश्चन में भी हमें टू हंड्रेड बोला हुआ था। तो यहाँ पर समेशन कितना दिया हुआ है हमें टू हंड्रेड दिया हुआ है। ये हमारे एन की वैल्यू भी हो सकती है, समेशन ऑफ एफ आई भी हो सकता है, जैसी आपकी इच्छा। अब कैपिटल एन भी लिख सकते हो, आपकी इच्छा, इसे कैपिटल एन भी लिख सकते हैं, समेशन ऑफ एफ आई भी लिख सकते हैं, स्मॉल एन भी लिख सकते हैं। अब समझ में आ गया। हमें क्या निकालना है क्यू टू, क्या निकालना है क्यू टू। तो क्यू टू क्या होता है दोस्तों, सबसे पहले क्यू टू को फाइंड आउट करना पड़ेगा। अब इस डेटा में क्यू टू कैसे निकालेंगे, तो देखो क्यू टू निकालने के लिए आपको देखना पड़ेगा, वैल्यू को देखना पड़ेगा। तो चेकिंग द वैल्यू, कौन सी वैल्यू चेक करेंगे, checking the value I N by four, I N by four को चेक करने का। अब यहाँ पर Q2 निकाला तो Q2 के जगह two into N two hundred divided by four, तो यहाँ पर टू टू कैंसिल, यहाँ पर कितना आ जाएगा हंड्रेड। तो यहाँ पर अपन ने चेक किया हंड्रेड, ये वैल्यू को अपन चेक करेंगे और वही वैल्यू अपने Q2 के लिए वैलिड होगी। तो Q2 देखो यहाँ पर क्या आ रहा है, अब हंड्रेड या फिर हंड्रेड, देखो पहली बात तो हंड्रेड होना चाहिए या फिर हंड्रेड से बड़ी वैल्यू वैल्यू। अब आप लोग देखो ये हंड्रेड से नाइन्टी टू छोटा है, इससे बड़ी वैल्यू वैल्यू कौन सी जगह ये वन फिफ्टी सिक्स, तो यहाँ पर मेरा Q2 आने वाला है, तो यहीं पे मेरा Q2 आ जाएगा। अब चलो Q2 के लिए मुझे मेरा कॉलम मिल चुका है और कॉलम को मैं क्या कर दूंगा, बॉक्स शेप में बना के रख दूंगा। चलो Q2 वाला कॉलम है ये, इसे मैंने बॉक्स बना के ऐसे करके रख देना। एक हम लोग इसमें मीडियन में भी ऐसे ही करते थे। चलो अब बात करते हैं बाकी सारी चीजों की। तो ये मेरा हो जाएगा F। क्या आप लोग को ये दिख रहा है F? नहीं दिख रहा है, कोई बात नहीं, इसे चेंज कर देता हूँ, मैं लिखता हूँ थोड़ा डार्क कलर से, इसे लिख देता हूँ मैं यहाँ पर F लिख देता हूँ। उसके जस्ट ऊपर वाला होता है CF हो जाएगा ये, तो CF दिख रहा है आप लोगों को। चलो F हो गया, CF हो गया। बात करेंगे ये मेरा हो जाएगा L और इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या हो जाएगा H। सारी चीजें मेरे पास है, तो मुझे निकालना है Q2। Q2 क्या हो जाएगा, Q2 equal to L plus H by F bracket में I into N upon में फोर, उसकी वैल्यू कितनी आ गई हंड्रेड। यहाँ पे लिख देता हूँ आई, आई मतलब टू एन अपॉन में फोर, यहाँ पर क्या आ जाएगा माइनस सी एफ, इस तरीके से लिख दूंगा, ठीक है। अब इसकी वैल्यू अपने सॉल्व करके हंड्रेड निकाली हुई है। एल हमारे पास कितना है वन सिक्सटी फाइव, एच हमारे पास कितना है, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है पाँच, एफ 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 हमारे पास कितना है, एफ हमारे पास सिक्सटी फोर। चलो आगे बढ़ेंगे, टू एन अपॉन ये कितना हंड्रेड है और सी एफ कितना हमारे पास नाइन्टी टू है। अब इसे सॉल्व करो तो मिलेगा एट, एट, तो यहाँ पर कितना मिल जाएगा हमें एट मिल जाएगा। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फटाफट से 165, तो 165 प्लस 5 यहाँ पर 64 मल्टीप्लाई बाय 8, 8 वन ज़ा एट, एट ज़ा, सही जा रहे हैं अपन। अब क्या करेंगे, 5 को 8 से डिवाइड कर दो, जो वैल्यू आएगी उसे ऐड कर दो। तो 165 8 को डिवाइड करता हूँ, एट फाइव एट से डिवाइड, एट को फाइव को 8 से डिवाइड कर देता हूँ। अब आप लोग को पता है 5 तो आने वाला नहीं, तो 0 पॉइंट में आने वाला है। अब कितना हो गया, 56 हो जाएगा और कितना मिल जाएगा 20। अब 20 मतलब 20 हो गया, फिर 2 जा और उसके बाद 5 जा, तो इसे ऐड कर देंगे तो हमारे Q2 की वैल्यू कितनी हो गई दोस्तों, 165.625 is what central height of this data. और सेंट्रल हाइट मतलब ही क्या होता है, मीडियन। तो आप लोग मीडियन के फॉर्मूले से भी इसे अगर सॉल्व करते हैं तो आप लोग को सेम ही वैल्यू मिलती और दिखाई देती। तो मेरे हिसाब से ये आप लोग को समझ में आ गया क्वेश्चन। देखो ध्यान देना, बहुत इजी क्वेश्चन था और बहुत ही आ, अच्छे तरीके से आप लोग ने इस क्वेश्चन को समझा हुआ है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, वो क्या हमारा क्वेश्चन नंबर 7, इसे भी देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में ना हम लोग को मिसिंग डेटा को फाइंड आउट करना है। जैसे कि ये मान लो ये क्वेश्चन मार्क लिखा हुआ इसे भी फाइंड आउट करना है और यहाँ पर एक और क्वेश्चन मार्क है इसे भी फाइंड आउट करना है। अब जो रीड कर लेते हैं क्वेश्चन को, the following is the data of the pocket expenditure per week of 50 students. तो मतलब हमें यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी दे दी हुई है, कैपिटल एन बोलो स्मॉल एन बोलो जो भी आपकी इच्छा है, उसकी वैल्यू अपने कितनी दे दी, 50 दे दी है। Okay, in a class it is known that the median of the distribution is 120। हमें मीडियन दे दिया हुआ है इसके अंदर, कितना दे दिया हुआ मीडियन हमें दे दिया हुआ 120। चलो बात करते हैं आगे, find the missing frequency. Missing frequency को अपने मिसिंग फ्रीक्वेंसी को हमें फाइंड आउट करना है। अब इसे सॉल्व करना है तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक टेबल बनाऊंगा ताकि मैं डेटा को पहले अच्छे तरीके से लिख सकूं। उसी में मैं CF और बाकी सारी चीज़ों को यहाँ पर लिख दूंगा। तो ये मेरा ये हो गया डेटा का सारी चीज़ें लिखने के लिए चीज़ें मैंने कर ली, स्प्लिट कर लिया रो को। यहाँ पर मेरा आएगा फ्रीक्वेंसी और यहाँ पर लास्ट वाले मेरा CF आ जाएगा। अब चलो डेटा को मैं यहाँ पर लिखता हूँ फटाफट से और बाकी चीज़ें भी लिख लेता हूँ। अब यहाँ पे नोटिस करना, ये मेरा एक्सपेंडिचर है पर वीक, EXP है रुपीस के अंदर। उसके बाद ये मेरा क्या है फ्रीक्वेंसी, नंबर ऑफ स्टूडेंट मतलब ही क्या होता है फ्रीक्वेंसी होता है। ये मेरा क्या हो जाएगा लेस देन CF हो जाएगा, ठीक है, लेस देन CF हो गया। चलो ये सारी चीज़ों को यहाँ पर मैं भर देता हूँ फटाफट से, ध्यान देना। अभी पहली जो डेटा है ना जीरो से लेकर फिफ्टी है, तो जीरो से फिफ्टी लिख देता हूँ, फिफ्टी से हंड्रेड लिख देता हूँ, हंड्रेड से वन फिफ्टी लिख देता हूँ, वन फिफ्टी से टू हंड्रेड लिख देता हूँ और उसके बाद 200 से 250 लिख देता हूँ। ये मेरे डेटा को मैंने सारी वैल्यूज को यहाँ पर लिख दिया हुआ है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, स्ट्रेट लाइन खींच दूंगा। अब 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 देखो मैं क्या करने वाला, ध्यान देना अच्छे तरीके से नोटिस करना। अब मैं वैल्यूज को भी इसको, इसको लिख लेता हूँ सेवन। अब इसे मुझे पहली वैल्यू पता नहीं है तो मैं इसे मान लेता हूँ एक्स, ये 15 है, इसे मान लेता हूँ मैं वाई और इसे मान लेता हूँ मैं 3। और ये सारी चीज़ों को प्लस करके मुझे बोला हुआ एन की वैल्यू आप लोग लिख लो, एन की वैल्यू कितनी थी 50 दे दी, मतलब टोटल हम लोग को सम ऑफ फ्रीक्वेंसी दे दी 50, ये बोल दिया हुआ। लेकिन इसे ऐसे भी निकाल लेते हैं, देखो ध्यान देना, ये कितना है सेवन, सेवन प्लस एक्स, ठीक है, ये कितना हो जाएगा fifteen plus seven twenty two plus x, इसे ऐड कर देंगे twenty two plus twenty two plus x plus y, और यहाँ पर मिल जाएगा twenty five plus x plus y. तो सिंपली आप लोग को ये ऐसे इस तरीके से लिखना है। क्या आप लोग को ये समझ में आ गया? क्या कोई डाउट है इसमें? देख लो फिर से, seven, seven plus x, seven plus x plus fifteen कितना, twenty two plus x, seven plus x मतलब twenty two plus x plus y हो गया, और लास्ट में थ्री ऐड किया तो twenty five plus x plus y. अगर देखा जाए ना तो एन की वैल्यू जो कितनी है फिफ्टी है ना, that is equal twenty five plus x plus y equal to fifty. तो ये बाद में पुट करेंगे, पहले अपन फॉर्मूले में पुट करते हो फिफ्टी पुट करेंगे और बाद में इसे सब्स्टिट्यूट करके अपन वैल्यूज को फाइंड आउट करेंगे। अब चलो और क्वेश्चन में क्या दिया हुआ उसके ऊपर बढ़ते हैं। क्वेश्चन में और भी चीजें दी हुई है। हमें बोला मीडियन, मीडियन कितना 120, तो मीडियन देखो क्या 0 से 50 के बीच में 120 आएगा? जी बिल्कुल नहीं। 50 से 100 नहीं, हाँ 100 से 150 के बीच में जरूर आ सकता है। तो मैं उस कॉलम को मैं मेरा बॉक्स बना के रख लूंगा और वो कॉलम है मेरा ये वाला 100 से 50, ये वाला, इसको मैं बॉक्स बना के रख लूंगा और ये मेरा रिक्वायर्ड कॉलम है। अब यहाँ पर मैं लिख दूंगा, यहाँ पर मैं लिख दूंगा एल, ये मेरा हो जाएगा एल, ये मेरा हो जाएगा एफ और इसके ऊपर वाला मेरा हो जाएगा सी एफ, ठीक है, एच हो जाएगा इनके बीच का डिफरेंस यानी कि 50। तो मैं लिखता हूँ एल की वैल्यू मेरे पास कितनी है 100, एफ की वैल्यू मेरे पास है 15, उसके बाद मेरे पास सी एफ की वैल्यू है 7 प्लस एक्स, और बात कर लूँ अगर मैं एच की तो एच मेरे पास है 100 माइनस फिफ्टी यानी कि 100 माइनस वन फिफ्टी यानी कि 50। इस तरीके से मुझे एच मिल जाएगा। अब मुझे पता है मीडियन का फॉर्मूला क्या होता है, मीडियन का फॉर्मूला पता है मुझे, L plus H by F bracket में N by two minus C F, ये फॉर्मूला होता है। मीडियन मेरे पास दिया हुआ है, मीडियन की वैल्यू अगर मैं जरा ध्यान से देखूं तो मुझे दी हुई है 100, सॉरी मीडियन की वैल्यू अगर ध्यान देखूं मुझे कितनी दी हुई है क्वेश्चन में, मीडियन दिया हुआ है ना, यस कितना दिया 120, यहाँ पे लिख दूंगा 120। अब बात करूं एल की तो एल मेरा क्या है, एल देखो लो, लोअर लिमिट है, वो कितना है मेरे पास 100 है, यहाँ पर मैं 100 लिख देता हूँ। अब एच की बात कर लेते हैं, एच मुझे कितना दिया हुआ, तो गौर करना एच मुझे दिया हुआ इनके बीच का डिफरेंस 0 और 50 के बीच का डिफरेंस है 50, तो यहाँ पर 50 दे दिया हुआ है। एफ की वैल्यू दी है मुझे कितनी दोस्तों, फिफ्टीन दे दी हुई है। N by two, N by two की वैल्यू मुझे नहीं पता, लेकिन एन की वैल्यू पता है कितनी है 50, तो यहाँ लिखूंगा 50 अपॉन में 2, चलो minus C F, C F मेरे पास कितना है सेवन प्लस एक्स, इसे मैं वैसे ही रखता हूँ फिलहाल में ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब इसे सॉल्व करूँगा ट्वेंटी फाइव कर दूंगा, हंड्रेड उधर लेके जाऊँगा तो वन ट्वेंटी माइनस हंड्रेड, यहाँ पर फिफ्टीन से डिवाइड करूँ तो यहाँ पर थ्री हो जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा टेन सा, तो यहाँ पर मिल जाएगा टेन बाई थ्री। इसे यहाँ पर लूँगा तो twenty five minus seven minus x, सही है यहाँ तक पक्का सही है, देख लो अच्छे तरीके से, सब कुछ सॉर्टेड है। अब यहाँ पर मुझे मिलेगा ट्वेंटी थ्री, इधर लेके जाऊँगा डिवाइड यहाँ पर ये इस तरीके से ट्वेंटी फाइव माइनस सेवन करूँगा तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस सेवन जाएगा तो बचेगा यहाँ पर एटीन बच जाएगा माइनस एक्स। अब जीरो जीरो क्या answer, two three six, six equal to eighteen minus x, x को यहाँ पे ले लो, सिक्स को वहाँ पे ले लो, एटीन माइनस सिक्स, एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व। तो हम लोग को पहली फ्रीक्वेंसी मिल चुकी है। अब सेकंड फ्रीक्वेंसी कैसे फाइंड आउट करेंगे, एन से फाइंड आउट कर लेंगे, एन है हमारे पास, एन पे गौर करना।
एन है हमारे पास, तो एन पे गौर करना, एन हमारे पास कितना दिया हुआ है, एन दिया हुआ है हमें 25 प्लस एक्स प्लस फाइव और उसकी वैल्यू हमारे पास 50 है। अब यहाँ पर हम लोग एन को रिप्लेस करते हैं, यहाँ पर लिखता हूँ मैं 25 प्लस एक्स की वैल्यू मेरे पास कितनी है कि 12, यहाँ लिखता हूँ 12 plus y equal to fifty। अब 12 प्लस वाई होता है 27, 37, 37 वहाँ पे लेके जाके सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो 50 माइनस थर्टी सेवन और यहाँ पर y की वैल्यू कितनी मिल गई 13। तो ये रही हमारी मिसिंग फ्रीक्वेंसी इस क्वेश्चन के अंदर। डेफिनेटली बहुत ही ईजी क्वेश्चन था जो आप लोग को ईजी पीजी समझ में आ गया। तो ये था आप लोग का one of the most simple question जो एग्जाम में पूछा जा सकता है, जो मिसिंग फ्रीक्वेंसी वाला क्वेश्चन है। अगर बात करूँ तो ये सीबीएसई बोर्ड के मतलब आप लोग बुक उठाकर देखें तो ऐसा पहले से उनके बुक के अंदर क्वेश्चन दे दिया हुआ है, डरने की कोई बात नहीं, एकदम सिंपल तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। आसान था, चलो बहुत बढ़िया। तो मिसिंग फ्रीक्वेंसी मिल गया। बात करते हैं एक और क्वेश्चन। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट जो है मैंने आप लोग के लिए छोड़ा वो भी सेम पैटर्न में करना आप लोग को, आप लोग आराम से कर लेंगे, बहुत इजीली मिल जाएगा। बात करता क्वेश्चन नंबर नाइन की, तो इसे रीड करना है पहले। Following group data for the duration of fixed deposit of hundred senior citizen from a from certain bank. Fixed deposit की अमाउंट जीरो से वन एटी, जीरो से फिक्स डिपॉजिट का डेज दिया हुआ जीरो से वन एटी, वन एटी से three sixty, three sixty five forty और जो भी डेटा दिया हुआ है। जीरो से एटी के बीच में fifteen, twenty, twenty five, thirty and hundred ten इस तरीके से दिया हुआ है। Calculate the limit fixed deposit of central fifty percent senior citizen. Central fifty percent, central fifty percent senior citizen का हम लोग क्या निकालना है, लिमिट निकालना है। देखो ठीक से रीड कर, लिमिट इसका मतलब क्या है, चलो इसे मैं समझाता हूँ। पूरे डेटा को मैंने अरेंज कर दिया ऐसे करके। यहाँ पर मेरे पास आएगा क्यू वन, यहाँ मेरा हो जाएगा क्यू टू और यहाँ पर क्या आ जाएगा क्यू थ्री। अब ये देखेंगे तो ये एक एच पे हो जाएगा, ये भी एक एच पे हो जाएगा। बीच के देखो यहाँ पर कितना परसेंट आएगा पच्चीस, और इसके इस तरफ देखूंगा तो इस तरफ भी कितना आ जाएगा पच्चीस, कितना आ जाएगा पच्चीस, ये भी पच्चीस, ये भी पच्चीस। लेकिन मैं ठीक से देखूँ तो यहाँ से यहाँ तक का जो डेटा होने वाला है वो पचास परसेंट होने वाला है। तो क्वेश्चन अगर ठीक से रीड किया जाए तो सेंट्रल फिफ्टी परसेंट मतलब क्या, ये सेंट्रल फिफ्टी परसेंट का हमें लिमिट निकालना है। लिमिट मतलब क्या होता है, बाउंड्रीज, मतलब मेरे इस साइड और मेरे इस साइड क्या वैल्यू आ रही है। तो 50 परसेंट की इस साइड जो होगा वो Q1 आएगा, 50 परसेंट की इस साइड जाएगा वो Q3 आएगा। तो क्वेश्चन में हमें फाइंड करना है Q1 and Q3 find out करना है। तो हम लोग को सेम फॉर्मूला दो बार लगाना पड़ेगा। चलो इसे देखते हैं यहाँ पर फटाफट से, तो Q1 Q3 कैसे निकालेंगे। चलो देखो यहाँ पर फटाफट से, सबसे पहले मैं टेबल बना लूंगा। यहाँ पर जो भी है डेटा का उसको टेबल टेबुलर फॉर्म में यहाँ पर लिख लूंगा। फटाफट से देखते हैं क्या दिया हुआ है मुझे इस क्वेश्चन में। तो ये पहला कॉलम, ये दूसरा, तीन कॉलम मैंने इसको डिवाइड कर दिया। तो पहला कॉलम जो अपना डेटा का जो इंटरवल होता है उसको लिखने के लिए होता है। सेकंड कॉलम जो होता है हमारे फ्रीक्वेंसीज को लिखने के लिए होता है, जो भी अकाउंटिंग दिया रहता है। और तीसरा कॉलम होता है लेस देन फ्रीक्वेंसी को लिखने के लिए। यहाँ पर लिखूंगा फिक्स डिपॉजिट डेज के अंदर दिया हुआ है, यहाँ पर दिया आपने कोई फ्रीक्वेंसी यानी कि number of citizen, number of senior citizen दिया हुआ है, ठीक है। आपने स्पेलिंग लिख लेना प्रॉपरली, सीनियर सिटीजन जो भी दिया हुआ है। यहाँ पर लिखेंगे आप लोग लेस देन सी एफ, क्या लिखेंगे, लेस देन सी एफ, इतना लिख लिया। चलो आगे बढ़ते हैं, अब डेटास लिखने की बारी है। आगे बढ़ते हैं, डेटा कैसे लिखेंगे, यहाँ पर कितना जीरो से वन एटी, तो पहला लिख दूंगा जीरो से लेकर वन एटी। आगे ये वैल्यूज देखो, वन एटी से थ्री सिक्सटी लिख लूँगा, उसके बाद थ्री सिक्सटी से फाइव फोर्टी लिख लूँगा, और उसके बाद आगे बढ़ूंगा तो फाइव फोर्टी से सेवन ट्वेंटी हो जाएगा और सेवन ट्वेंटी से नाइन हंड्रेड आ जाएगा। ये था अपना डेटा। अब यहाँ पर क्या दिया हुआ था, फिफ्टीन दिया हुआ है, यहाँ पर हमें ट्वेंटी दिया हुआ है, यहाँ पर हमें ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, यहाँ पर हमें थर्टी दिया हुआ है और यहाँ पे हमें टेन दिया हुआ है। क्वेश्चन में बोला हुआ है टोटल हंड्रेड हमारे पास क्या है, सीनियर सिटीजन्स है, तो हंड्रेड सीनियर सिटीजन की वैल्यूज हमें दी हुई है। तो सी एफ निकाल लूँगा, यहाँ पर लिखूंगा फिफ्टीन, यहाँ पर ऐड करूँगा तो थर्टी फाइव, इसे ऐड करूँगा तो कितना हो जाएगा फोर्टी प्लस सिक्सटी, यहाँ पर हो जाएगा नाइन्टी और यहाँ पर हो जाएगा हंड्रेड। हमें ये दिया हुआ एन की वैल्यू कितनी दी हुई हंड्रेड। चलो अब इसको अलग अलग तरीके यहाँ पर अलग अलग सॉल्व करता हूँ, यहीं पर ट्राई कर लूँगा, यहीं पर सारी चीज़ें हो जाए। तो सबसे पहले मैं अगर मैं मेरे को क्या निकालना है, सबसे पहले क्यू वन निकालना है। तो for Q one, for Q one लिख लेते हैं यहाँ पर, for Q one checking the values, क्या चेकिंग, चेकिंग द वैल्यू, कौन सी वैल्यू चेक करेंगे, आई एन बाई फोर की। अब क्यू वन में आई की वैल्यू तो होती है वन होती है, वन इंटू एन बाई फोर कितना हो जाएगा, हंड्रेड अपॉन में फोर यानी कि ट्वेंटी फाइव। अब आप लोगों को ट्वेंटी फाइव वाली वैल्यू कहाँ पर आएगी, क्या फिफ्टीन पर आएगी या फिफ्टीन से बड़ी होगी? ऑब्वियसली फिफ्टीन से बड़ी यानी कि थर्टी फाइव के पास जाएगी। तो अपना जो कॉलम यहाँ पर जो भी टेबल बनने वाला है ना दोस्तों, वो ये वाला बनने वाला है। समझ में आ गया? ये, ये किसके लिए बनेगा, क्यू वन के लिए, इसके लिए बनेगा क्यू वन, यहाँ पर लिख देता हूँ क्यू वन। उसी तरीके से मैं क्यू थ्री को भी देख लेता हूँ, चलो फटाफट से क्यू थ्री को देख लेता हूँ। तो for Q three checking the value for, checking the value for I N by four. अब आई की वैल्यू कितनी, three, three N by four यानी कितना हो जाएगा, हंड्रेड पुट करेंगे, three into hundred, three hundred by four यानी कि सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो यहाँ पर सेवेंटी फाइव कहाँ पे आएगा, कि सिक्सटी पे आएगा, नहीं सिक्सटी से बड़ा नाइन्टी, यस यहाँ पर आ जाएगा। तो मेरे जो क्यू थ्री आने वाला है ना, क्यू थ्री, क्यू, तो मुझे यहाँ पर मेरा क्यू थ्री जो मिलने वाला है इस, इस कॉलम में मिलने वाला है, इस रो में मिलने वाला है। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा क्यू थ्री। अब क्यू वन के लिए चलो फटाफट सारी वैल्यूज लिख लेते हैं। क्यू वन के लिए हमारे पास एल की वैल्यू कितनी है, एल लिखता हूँ, एल है हमारे पास यहाँ पर वन एटी, एच की वैल्यू कितनी होगी, सेम ही होगी, एच कितना हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट कर दो, वन एटी ही होगा, एच हो गया। एच के बाद कितना, अठारह चौक बहत्तर, ठीक है, एच हो गया। उसके बाद हम लोग का एफ यहाँ पर कितना हो जाएगा ट्वेंटी, और यहाँ पे सी एफ कितना हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है फिफ्टीन हो जाएगा। और आई एन बाई फोर तो अपन ने पहले निकाल लिया हुआ ट्वेंटी फाइव। तो बस बाकी सारी चीज़ें सॉर्टेड है। फॉर्मूला लिख लो, क्यू वन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, L plus H by F bracket में N by four minus C F.
ठीक है, एल की वैल्यू कितनी है 180, 180 plus H by four, H by H by F, H की वैल्यू कितनी है 180, सॉरी हाँ एल भी अपने पास 180, एच भी सही है एकदम सॉर्टेड। ओके, एफ की वैल्यू कितनी है हमारे पास 15 है, यहाँ पर लिखता हूँ 15। I N by N by four की वैल्यू कितनी है 25 माइनस सी एफ की वैल्यू कितनी आ गई 15 आ चुकी है। चलो इसे सब्ट्रैक्ट कर दो, यहाँ बचेगा 10। 15 से अगर मैं 180 को डिवाइड करता तो आता है मेरे पास 12, 12 मल्टीप्लाई बाय 10 करूँगा तो 120, 120 को ऐड कर दूंगा तो कितना हो जाएगा 300, कितना हो जाएगा 300। ऐड करके देख लो, यहाँ पर Q1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी 300। चेक कर लो एक बार फिर से, 180 15 से डिवाइड किया 12, 12 बच गया 12 और यहाँ पे बचा 10, 12 मल्टीप्लाई बाय 10 120, 120 प्लस 180 300, परफेक्ट। उसी तरीके से यहाँ पर एल की वैल्यू कितनी आएगी, तो Q3 के लिए एल की वैल्यू है 540, एच की वैल्यू है 180 सेम, एफ यहाँ पर देखो कितना है, एफ की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर एफ की वैल्यू है 30 और सी एफ की वैल्यू है 60, और अब बाकी तो आप लोगों को पता ही है सी एफ की वैल्यू 60 है। बस अपने को फॉर्मूला लिखना है Q3 के लिए एल प्लस यहाँ पर क्या आ जाएगा एच बाय एफ ब्रैकेट में three N by four minus C F. पहले इसको डालते हैं, एल की वैल्यू यहाँ पर कितनी है 540 है, एच हमारे पास कितना है सेम 180, तो यहाँ पर लिखता हूँ 180। एफ की वैल्यू कितनी है 30, तो यहाँ पर लिखता हूँ 30 ब्रैकेट में three into N by four. अब थ्री एन बाई फोर की वैल्यू मैंने यहाँ पर निकाली 75 माइनस सी एफ की वैल्यू कितनी है 60। चलिए इसे सॉल्व कर लेते हैं। 75 माइनस 60 करूंगा तो कितना आ जाएगा 30, सेवेंटी फिफ्टीन आ जाएगा, और 15 से अगर मैं कैंसिल करूँ 15 टू सा और 2 से कैंसिल करूँ तो 90 बचेगा, और 90 को 540 में ऐड करते हैं तो 630 होता है। तो यहाँ पर कितना जाएगा 630, सॉरी 630, हाँ यस ऑब्वियसली 630। तो इस तरीके से मुझे Q3 मिल गया, तो मुझे मेरे मिडल 50% की लिमिट मिल गई, पहला 300 एंड uh, दूसरा क्या आएगा 630। तो आप लोग इस तरीके से स्टेटमेंट लिख सकते हो। तो मिडल 50% का जो लिमिट है वो होने वाला है 300 एंड 630। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को भी अपन आराम से बहुत ईजीली सॉल्व कर सकते हैं। ध्यान देना, बहुत सिंपल क्वेश्चन था और आपने डेफिनेटली इसको भी समझ लिया होगा। तो पहले आप लोग को समझना होगा डेटा क्या दिया हुआ है, डेटा के हिसाब से आपको फाइंड क्या करना है और इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना। क्वेश्चन में Q1 Q3 find out करना था, समझ में आया कैसे? अगर बात करता स्टार्टिंग 50% की तो आप लोग को सिर्फ Q2 निकालना पड़ता है, Q2 के साथ जो भी वैल्यू आ रहा है वो Q इसमें आ जाना है स्टार्टिंग 50%। अगर बात करते हैं स्टार्टिंग 75% तो आपने सीखा ये कैसे करते हैं, Q3 निकालो आएगा 75% आ जाएगा। सिंपल था, इस तरीके से आपने इसे सॉल्व कर लिया हुआ है। चलो आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन पे ध्यान दो, ये भी सेम तरीके से करना है जो अपन ने सेवेंथ वाला क्वेश्चन लिया ना, वहां पर ये वाला लिया ना, इसी तरीके से इसको भी करना है, ठीक है। चलो अब ध्यान दो, यहाँ पर हमें ये दिया हुआ नहीं है, तो ये नहीं दिया हुआ तो इसे मैं मान लूंगा एक्स, यहाँ पर मैं पकड़ लेता हूँ एक्स पकड़ लेता हूँ, और यहाँ पर सब कुछ दिया हुआ है, बस यहाँ पर हमें ना इसका उस क्वेश्चन में हमें क्या दिया होता है, एक सम दिया होता है। अब देखो मैं इसको इसी फॉर्म में रखता हूँ और इसी फॉर्म में मैं लेस देन सी एफ भी लिख लूँगा इसी फॉर्म में। तो यहाँ पर मैं इसको जोड़ देता हूँ, वर्टिकल टेबल नहीं बना रहा, आप लोग वर्टिकल बना लेना, मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ।
हम चलो ठीक है, मेरे को लगता है कंफ्यूजन जरूर होने वाला है, तो कंफ्यूजन ना हो, ठीक है, वर्टिकल टेबल ही बना लेता हूँ। कंफ्यूजन होगा आपको, मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैं वर्टिकल टेबल ही बना लेता हूँ। तो वर्टिकल टेबल बनाएंगे, यहाँ पर सारे डेटा को फिट करेंगे, फटाफट ध्यान देना। पहला कॉलम जो अपना वो दिया होता है, वो क्या बोलते हैं इसे, इंटरवल दिया होता है। उसके बाद अपना आता है फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी भी यहाँ पे आ जाएगा। और फाइनली मैं यहाँ पर लिख दूंगा अपना लेस देन सी एफ, ठीक है। चलो फटाफट से यहाँ पे मैं चीज़ें लिख लेता हूँ। पहला क्या दिया हुआ है, लाइफ इन आवर, किसका लाइफ दिया हुआ भाई, find the frequency given that the median of a distribution, किसी चीज़ का तो दिया होगा। ओके, हम लोग क्या निकालना है, life in hour, number of bulbs, अच्छा बल्ब का लाइफ दिया हुआ, okay, B U L B S, spelling देख लेना, बल्ब्स। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ लेस देन सी एफ लिखना पड़ेगा, लेस देन। चलो आगे बढ़ते हैं। पहला 950 से लेकर one one thousand one hundred fifty, eleven hundred fifty से लेकर thirteen hundred fifty, thirteen hundred fifty से लेकर फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी, और उसके बाद फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी से लेकर सेवनटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी, और आगे सेवनटीन हंड्रेड एंड फिफ्टी से लेकर nineteen hundred and fifty, and again nineteen hundred and fifty से लेकर कितना हो जाएगा two thousand one hundred fifty. इस तरीके से आपने डेटा को लिख लिया हुआ है, डेटा लिख लिया हुआ है। यहाँ पर लिखूंगा मैं, एक लाइन खींच के रख दूंगा इस तरीके से। और चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मुझे डेटा डेटा दिया हुआ ट्वेंटी, यहाँ पर दिया फोर्टी थ्री, यहाँ पर दिया हुआ हंड्रेड, यहाँ पर दे दिया हुआ एक्स, यहाँ पर डेटा को लिख दिया, मतलब एक्स लिख दिया थ्री, और यहाँ पर लिख दिया थर्टी। अब ये प्लस करने पे कितना रहा मुझे पता नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में दिया हुआ नहीं, बस हमें दे दिया मीडियन की वैल्यू वन फाइव जीरो फोर है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ मीडियन जो मुझे दिया हुआ है ना क्वेश्चन में, वो लिख लेता हूँ कितना वन फाइव जीरो फोर लिख के रख लेता हूँ। चलो यहाँ पर बढ़ते हैं, ये ट्वेंटी है तो ट्वेंटी मेरा वैसे, इसे ऐड करूंगा तो ट्वेंटी प्लस फोर्टी थ्री कितना हो जाएगा सिक्सटी थ्री, यहाँ पर लिखता हूँ sixty three, sixty three plus hundred one sixty three plus x, one sixty three plus x, इसे ऐड कर लेते हैं one sixty six one eighty six, यहाँ पर आएगा one eighty six plus x plus thirteen को ऐड कर लूँगा तो कितना हो जाएगा वन नाइन्टी नाइन, तो यहाँ पर मुझे मिल जाएगा one ninety nine plus x. अगर मैं इसको ऐड करूँगा तो सेम मुझे एन की वैल्यू भी कितनी मिल जाएगी वन नाइन्टी नाइन प्लस x. चलो ऐड करके देख लेते हैं, twenty sixty three one sixty three plus twenty three one eighty six one eighty six plus thirteen one eighty nine one ninety nine plus x, simple. तो हमें देखो हम लोग को मीडियन दिया हुआ है, क्वेश्चन में ध्यान दोगे तो हमें मीडियन दिया हुआ है, और मीडियन को जरा अंडरस्टैंड करते हैं। मीडियन मतलब हमारी जो वैल्यू आने वाले वन फाइव जीरो फोर आने वाले है, तो वन फाइव जीरो फोर देखेंगे तो कहाँ पर लाई करेगा, one one five zero one three five zero के बीच में नहीं, बिल्कुल नहीं, इसके बीच में वन फाइव जीरो फोर, हाँ इसके बीच में आ सकता है, तेरह सौ पचास और पंद्रह सौ पचास के बीच में पंद्रह सौ चार आ सकता है। तो इस कॉलम को मैं मेरा बॉक्स बना के रख दूंगा। चलो अब देखते हैं क्या क्या दिया हुआ। यहाँ पर मुझे दिया हुआ ये एफ दिया हुआ है, यहाँ पर मुझे ये एल दिया हुआ है, यहाँ पर मुझे सी एफ दिया हुआ है, ठीक है ठीक है, बाकी सब कुछ मेरे सामने है। तो यहाँ पर मैं सब कुछ लिख लेता हूँ। पहले लिखूंगा एल, एल की वैल्यू कितनी है वन थ्री फाइव जीरो।
फिर मैं लिखूंगा एच, एच की वैल्यू दोनों को सब्ट्रैक्शन कर दो, तेरह सौ पचास पंद्रह सौ पचास के बीच में कितने का डिफरेंस, दो सौ का, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं दो सौ, एल एच हो गया। उसके बाद लिखूंगा एफ, एफ की वैल्यू कितनी है मेरे पास, एफ है मेरे पास हंड्रेड है। सी एफ भी लिख लेता हूँ, सी एफ मेरे पास कितना है, सिक्सटी थ्री है। और नीचे मेरे पास एन दिया हुआ है, एन की वैल्यू कितनी है हमारे पास one ninety nine plus X, ठीक है, इतना दे दिया हुआ है। तो सबसे पहले मैं फॉर्मूला में, और मीडियन भी दिया हुआ है ना, मीडियन भी लिख लेता हूँ। मीडियन कितना दिया हुआ है हमें, वन फाइव जीरो फोर। तो हमें पता है क्या फॉर्मूला होता है, क्यू, क्यू नहीं निकालना, मीडियन निकालना। तो मीडियन का फॉर्मूला भी क्यू टू ही होता है। मीडियन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, L plus H by F bracket में N by two plus minus C F, ये होता है। अब देखो सब दिया हुआ अपने को, अब एन को एन ही रखो, बाद में एन के हिसाब से ले लेंगे, पहले एन को एन ही रखो। यहाँ पर कितना आ जाएगा वन फाइव जीरो फोर, यहाँ पर कितना आ जाएगा एल, एल की वैल्यू है हमारे पास, चलो देखते हैं एल है हमारे पास, L L L L L, हाँ बिल्कुल है, कितना है one three five zero, one three zero five, one three five zero plus H की वैल्यू दो सौ, एच की वैल्यू हमारे पास कितनी है हंड्रेड, ब्रैकेट में आ जाएंगे एन की वैल्यू कितनी है, एन एन ही रखो फिलहाल, बाद में देखते हैं क्या कर सकते हैं इसके साथ, minus C F, C F हमारे पास कितना है सिक्सटी थ्री, ये बाद में करते हैं, एन बाद में पुट करके निकालते हैं। इसे लेके यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर दो, तो पंद्रह सौ चार में से तेरह सौ पचास जाएगा, पंद्रह में से डेढ़ सौ बचेगा, डेढ़ सौ प्लस चार वन फिफ्टी फोर बच जाएगा। यहाँ पर कैंसिल, यहाँ पर बचेगा टू, तो यहाँ पर लिखता हूँ मैं two N by two minus sixty three, ठीक है। अब चाहिए तो टू को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, मैंने बताया ना अभी आप जैसा आप लोग को कितना हो जाएगा, वन फाइव जीरो फोर, डेढ़ सौ वन फिफ्टी फोर, यहाँ पे लिखता हूँ वन फाइव फोर, सब ट्रैक करके देखना वन फिफ्टी फोर ही मिलने वाला है। आप लोग चाहते हो टू को यहाँ पर डिवाइड करो तो वही मगजमारी होने वाली है, वापस से टू से मल्टीप्लाई कर दो, टू एन बाई टू कितना हो जाएगा एन, अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो sixty three multiply by two, sixty three, one twenty, one twenty six, यहाँ मिल जाएगा वन ट्वेंटी सिक्स। यहाँ पर लेके आओ one fifty four plus one twenty six equal to N, add कर दो, वन ट्वेंटी इधर पे सिक्स देंगे तो कितना हो जाएगा one sixty, one sixty plus twenty one eighty, two eighty हो जाएगा। एन की वैल्यू कितनी है टू एटी, एन मिल गया अपने को। अब एन मिल गया तो एन हमारे पास कितना है वन नाइन्टी नाइन प्लस एक्स है, तो इंप्लाई ये करता है, इंप्लाई ये करता है one ninety nine plus X equal to two eighty, और एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी two eighty minus one ninety nine, तो बच जाएगा हमारे पास एटी वन, तो एक्स की वैल्यू कितनी है एटी वन। तो मिसिंग फ्रीक्वेंसी जो यहाँ पर हमें फाइंड आउट करनी थी वैल्यू कितनी है एटी वन है। बहुत सिंपल क्वेश्चन था कि नहीं था? तो आप लोगों को बस टेंथ स्टैंडर्ड का मीडियन वाला फंडा आप लोग को याद होना चाहिए, बाकी क्वार्टाइल तो कुछ भी नहीं है, बहुत सिंपल है। अगर आप लोग क्वार्टाइल नहीं समझा होगा दोस्तों एक बार फिर से इस वीडियो को देखना, पिछले वीडियो को प्रॉपरली देख लेना कि क्वार्टाइल की हेल्प से अपन परसेंटाइल निकालना सीखने वाला है, ठीक है, परसेंटाइल और उसी के बाद साथ ही साथ आप लोग को डिसाइल भी उसी में से समझ में आना है। तो आप लोग पहले क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज नंबर वन को बहुत ही परफेक्ट कर लेना, बार बार उसके सॉल्व एग्जांपल के साथ साथ सारी चीजों को कवर कर लेना। अगर आप लोग को वो सारी चीजें क्लियर है तब जाके आप लोग को आगे के टॉपिक्स पर बढ़ना होगा, तब जाके आप लोग को वो समझ में आएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी, होप ये सारे क्वेश्चन भी आप लोग क्लियर हो गए रहेंगे। अगर सारे क्वेश्चन क्लियर हैं तो वीडियो को Like कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहां पे अपन इसके आगे वाला पार्ट यानी कि परसेंटाइल और डिसाइल वाला टॉपिक देखेंगे। तब तक के लिए stay tuned and good bye.